नमस्कार दोस्तों एटेक्ष अश्रडी सेंटर के यूटूब चैनल में आफ सभी का स्वागत है कच्छा आठफी का प्रिश्णावली साथ दस्मलोएक रचना कंट्रक्शन आज बताने हम जा रहे हैं ध्यान दिजिए पहला कोश्चन है एक चत्रभूच ABCD की रचना कीजिए जिसमें AB बरावर 4CM, BC बरावर 6CM, CD बरावर 2.6CM, AD बरावर 2.3CM और एक बिकरण AC बरावर 4CM है तो जब भी हम कंट्रक्शन बनाते हैं तो पहले क्या करेंगे कच्चा आकिरती बना लेंगे एक कच्चा आकिरती ले लेंगे फिर उस हिसाफ से हम पैंसेल, प्रकाल, असकेल और चांद या अन्य जो भी इस्ट्वेन बाक्स के समागरी होता है उसकी यूश से हम उसका रच रचना करें कैसे हमें क्या करना है एक चत्रभूझ एवी सीडी की रचना करना है चलिए करते हैं एक यह चत्रभूझ अमने यहीश यहिंदी ले लिया, रचना किया Ahich 一 से अंब इसका मान बठाते हैं देखिया इसका मान मान क्या दिया हुआ हुआ है? AB का मान दिया है 4CM AB कितना होना चाहिए है 4CM BC का मान कितना दिया हुआ है 6CM CD का मान कितना दिया हुआ है CD कितना है 2.6CM ये कच्छा अकृति एक अंदाज पर इसको बना रहा है फिर जो पक्का अकृति बनाएंगे तो मान सारा हम लेंगे एडी का मान कितना दिया है दो दसमलो तीन सीम ये एडी है दो दसमलो तीन सीम और एक बिकार्ड एसी दिया है ये बिकार्ड दिया हुआ है इसका मान दिया हुआ है चार सीम तो ध्यान दिजिए एसी रेखा पर दो त्रभुज बना है एक यह बना है और एक यह बना है इस त् के नाम है ADC सारा भूजा हमें प्राप्त है एक विकॉर्ण प्राप्त है तो क्या करेंगे हम अस्केल के माध्यम से सबसे पहले एक विकॉर्ण किछ लेंगे जिसे AC दिया हुआ है ना तो हम एक बिकार्ण ले लिए ए और CATION यह से प्रकार से बिकार्ण ले लिए आस्केल के साहいました से नाप लेंगे कितना सीम लेंगे बिकार्ण चार सीमा औप देख रहा है कि AC में से बी कितना दुरी पर रहें हैं और toparकाल में पेंसिल को कस करके क्या करेंगे कि A से B का दूरी देखें कितना है 4CM है तो यहां से प्रकाल का जो नोक वाला भाग होता है रखेंगे और पेंसिल वाला भाग से 4CM काट देंगे क्या करेंगे 4CM का दूरी काट देंगे फिर अब C से लिए और देखेंगे बी का दूरी कितना है तो से से कितना दूरी पर है छे सें गड़ी पर था सी पर प्रकाल को रख करके आप का दूरी歌 करें गया तो हम लोड़ा रीडकर गिड़ा सिर्थ को घ्या हमारा ग्यात हो गया क्योंकि यह A-C-B-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C- अब क्या करेंगे D बिंदू हमें ग्याद करना है A से D कितना दूरी पर है और C से D कितना दूरी पर ये देखेंगे A से D कितना दूरी पर है 2.3 cm तो यहां परकाल रखेंगे और 2.3 cm की दूरी पर काट देंगे फिर C से कितना दूरी पर है 2.6 cm इसको भी क्या करेंगे C पर प्रकाल रखेंगे और स्केल से 2.6 cm नाप कर प्रकाल से काड़ देंगे मालने कि यहां कट गया तो यह देखेंगे कि D बिंदू हुआ यह कौन सा बिंदू हुआ D बिंदू C से D कितना दूरी पर आए देखिए C से D कितना दूरी पर है 2.6 cm इसके बराबर हमने चाप लेकर किसको काटा है A से D कितने दूरी पर है A से यहां D देखिए 2.3 cm की दूरी पर है यह दूरी कितना हुआ 2.3 cm इस प्रकार से हमरा अकरिती बनकर त्यार हो गया चत्रुभुजे के A B C D बना जिसका ध्यान दीजिए A B भुजा कितना है 4 cm B C भुजा 6 cm C D भुजा कितना है 2.6 cm A D भुजा कितना है 2.3 cm आप विकर्ण सबसे पहले हमने ले लिया था A C कितना 4 cm इस प्रकार से हमरा कोश्चल बन गया यह कोई दिक्कत नहीं है यह समझ माया है तो जुरूर आप कमेंट कीजिएगा लाइक कीजिएगा सेर कीजिएगा और सबस्क्राइब जुरूर कीजिएगा जिससे हमारा हर विडू आप सबसे पहले देख सकें नमस्कर बच्चो Apex Study Center के YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है कैंट्रक्शन का कच्चा आठ का प्रशणावली साथ दस मौलो 1 का question number 2 एक चत्रभोच PQ RAS की रचना किजिए जिसमें PQ 3 दस मौलव 8 cm कितना है? 3 दस मौलो Architecture QR 2 दस मौलो 6 cm PS 5 cm और ये PS कितना है? 5 दस मौलो 5 cm RS है 5 cm और PS कितना है पांच दसमोलों पांच सीए और एक बिकार्ण का लंबाई दिया है पांच सीए तब पहले हमें कच्छा अकिर्थी का रचना कर लेंगे पहले बनाएंगे PQRS एक चत्रबूज हमने बना दिया PQ कितना दिया है तीन दसमोलों आठ सीएम QR कितना दिया है दो दसमोलों चौँ सीएम RS कितना दिया है पांच सीएम उसके बाद PS PS कमान कितना दिया है पांच दसमोलों पांच सीएम एक बिकार्ण दिया है PR ये बिकार्ण का लंबाई दिया है PR यह बिकावन दिया इसकी कितनासी कितना दिया है 5 चलिए हम एस्वेल और परकालकी सहाश्टा से इसको बना सकते हैं देखिए यह स्केल होगे आपका सबसे पहले हम बिकार्ण प्यार ले ले रहा है पाँच सीम बनाने के लिए कैसे भी ले सकता ऐसे भी ले सकता ऐसे भी जैसे हम ले सकता ऐसे भी ले करके बना सकते हैं चत्रूबोज आइसे हम लेते हैं चलिए कितना है P R है 5 cm यहां से हम 5 cm कर लेंगे यह 5 cm दिकरा है ना यह बिकार्ण हो गया इसका नाम क्या है P R यहां P दे देंगे यहां R देंगे इसकी लंबाई कितनी है 5 cm अब चलिए हमें P से Q P से Q का दूरी देखना है और R से Q का यह Q बिन्दू ग्याद करना है ना क्योंकि इसमें दो त्रभूज बन रहें किये हैं और यह किये इस रेखा पर P R रेखा पर तब P से Q और R से Q काड़ देंगे तो एक त्रभूज हमरा आ जाएगा फिर P से इधर S और R से S काड़ देंगे तो दूसरा त्रभूज आ जाएगा इस प्रकार से दो त्रभूज मिलकर एक चत्रभूज बन जाएगा क्योंकि चत्रभूज के कोई भी पिकाड़ उसे दो त्रभूज में क्या करता है बाड़ देता है डिवाइड कर देता है तो ध्यान दीजी ये पी से कीव की दूरी कितना है 36.08, हम क्या करेंगे प्रकार के माध्यम से 30.08 नाप लेंगे देखिए ये प्रकाल हो गया या स्केल हो गया देखिए तीन यहां पर है ना 3.8 हमें लेना है तो 3.8 ऐसे या ऐसे जैसे भी नफ सकते हैं यह 3 हो गया 3 के पाद 1, 2, 3 देखिए यहाँ पर है आपका छोड़ा प्रकाल में भी आइसाज दिया हुआ है आप सभी उसको देख सकते हैं कितना ना अपना है 3.8 बिल्कुल देखिए यह 3.8 हो गया आठ के लिए इसको काट देंगे काट दिये अब आर से कितना लेना है ध्यान दीजिए पीस से क्यू है 3.8 और आर से क्यू है 2.6 तो यह 2 हो गया ना आई यह 8 हो गया यह 2 आई यह बीच में अधवा है ना तीन और दो के बीच में 8 हो गया चलिए नाप देते हैं यह हो गया 2.6 आर से अब क्या करेंगे 2.6 कार देंगे आर बिंदू पर रखेंगे और रख करके यह 2.6 का देंगे नई लड़ा थोड़ा सी कतो देख है को और पढ़आ देंगे यह बढ़गी यह जहां प्कता ना उस विंदू क्या नाम हो जाएगा Q नाम हो जाएगा Q और स्केल के साहितासे क्या करेंगे इसको मिला देंगे Q को P से फिर यहां भी R को क्या करेंगे Q से मिला देंगे ऐसे रख करके इसको मिला देंगे तब P की वारता आ गया अब क्या करेंगे P से हमें A से लाना है कितना 5.5 और R से 5 तक काटिए 5.5 का चाप लेंगे यह हो गया 5 दसमालो 5 यह चाप हो गया 5.5 का किस के लिए P से A स के लिए P से A स के लिए चलिए P से काटते है यह P बिंदू है ना यहां से कट गया P से A स के लिए हमारा कट गया 5.5 और R से A से के लिए कितना कटना है 5 कटना है चलिए पंच कट लेते हैं, दसमोलों पंच कम केवल, थोड़ा सा कम, देखिए ये पंच ऐसे नाप लेंगे, देख रहा है न, आपके छोटा स्केल में भी ऐसा दिया हुआ है, इसको नाप सकते हैं, यहां से आर से पंच कटना है, आर पर इसको रखेंगे, आर बिंदू पर, और इसको ऐसे कट देंगे, देखिए यहां पर कट क्या न, जहां दोनों रेखा कट रहा है, उसका नाम दे दे देंगे, उसका नाम क्या दे देंगे, इसका नाम क्या दे देंगे, एस दे दे देंगे, और असकेल से मिला देंगे, पी और इसको क्या करेंगे, मिला देंगे इधर R और S को क्या करेंगे मिला देंगे इस परकार से आप नाप कर देख सकते हैं ये PQ कितना हैगा 3.8 3.8 दिया हुआ है ना देखिए जब नाप नाया थी कितना रहा है 3.8 cm कितना हैगा 3.8 cm ये कितना हैगा 2.6 cm यह कितना आएगा P से S की दूरी 5CM, कितना दिया हुआ है? 5CM, यह कितना आएगा? 5D 5CM, पी S की दूरी कितना है? 5CM, पांच CM, इसको आप नापकर भी यहां से चेक कर लेंगे, तो 100% सही है, तो इस प्रकार से बच्चों, आप कांट्रक्शन को बना सकते है, आगे वीडियो मेरा यदि आपको समझ में आया है तो जुरूरी से लाइक करें, सेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब जरूर करें, सब्सक्राइब करना नहीं भूलें, जिससे आप हर हमारा वीडियो को सबसे पहले देख सकें, इसके लिए आप बला इकनोला घंटी दवाना नहीं भूलें, थैंक्यू बच्चो